हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Prerna Delicious Food में। आज मैं कॉर्न की बहुत ही मज़ेदार recipe शेयर करने वाली हूँ। यह कॉर्न से बनकर तैयार होती है और corn appe इन्हें बनाना बहुत आसान है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए आज की recipe स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने देसी कॉर्न लिया है, जो कि दो हमने लिया है और इसको छील लिया है। अब इसे हम मिक्सर ग्राइंडर में दरदरा पीस लेंगे और यहाँ पर दो हरी मिर्च हमने कट करके डाला है। बिना पानी के दरदरा पेस्ट हम बना लेंगे ताकि हमारा जो appe है बिल्कुल क्रिस्पी बनकर तैयार हो। तो देखिए यहाँ पर हमने दरदरा पेस्ट बना लिया है। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। तो एक चम्मच यहाँ पर हमने जीरा पाउडर लिया है, एक चम्मच यहाँ पर हम नमक लेंगे, नमक स्वाद अनुसार लेना है और आधा चम्मच यहाँ पर हमने हींग का पाउडर लिया है और हमने बारीक कटे हुए यहाँ पे शिमला मिर्च ऐड किया है, बारीक कटे हुए हमने गाजर ऐड किया है और तीन से चार चम्मच यहाँ पर हमने बेसन यूज किया है, दो चम्मच यहाँ पर हमने चावल का आटा यूज किया है और एक चम्मच हमने यहाँ नींबू का रस डाला है और सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिला लेंगे। चावल का आटा डालने से appe हमारा बिल्कुल क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि एक अच्छा सा बैटर बनकर तैयार हो। अब इसमें हम एक चम्मच इनो डालेंगे और एक चम्मच उस पर हम पानी डालेंगे ताकि इनो हमारा एक्टिवेट हो जाए और सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। ये snacks कम तेल से बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होता है, तो इसे आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब एक appe पैन लेंगे और उसमें हम तेल को अप्लाई कर देंगे और सभी में हम तेल को लगा लेंगे ताकि हमारा जो appe है वो इसमें चिपके नहीं। तो हम एक एक करके इसमें सारे appe को डाल देंगे। सभी कैविटी में आप एक एक करके appe को डाल दीजिए, या तो आप हाथ की मदद से भी डाल सकते हैं, नहीं तो स्पून की मदद से डाल सकते हैं। और थोड़ा सा यहाँ पर हमने तेल डाल दिया और इसे कवर कर दिया और लो फ्लेम पर इसे हम पाँच से दस मिनट पकने देंगे। अब हम देखिए फ्रेंड्स, हम कवर हटा कर देखते हैं, एक साइड में हमारा appe हो गया है। तो इसको स्पून की मदद से हम एक एक करके पलट कर दूसरी साइड भी सेक लेंगे ताकि हमारा appe जो अच्छी तरह पक जाए और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगे। तो हमने सभी appe को एक एक करके पलट लिया है और थोड़े देर हम इसे ढक देते हैं ताकि हमारा जो appe है वो दूसरी साइड भी पक जाए। फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसान सी recipe है। आप बच्चे के लंच बॉक्स में भी आप इसे दे सकते हैं, ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं या इवनिंग snacks में भी खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे appe बनकर यहाँ पर रेडी है। तो एक एक करके हम इसे सभी appe को प्लेट पर निकाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे कितने अच्छे सॉफ्ट से appe बनकर यहाँ पर रेडी हो गया है। अगर आपको हमारी recipe देखने के बाद अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। और नए recipe में हम मिलते हैं। Okay, bye bye.